नमस्कार दोस्तों, Gurukul Academy में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज हम railway ntpc और group d exam के लिए स्पेशल मॉक टेस्ट लेकर आए हैं। फ्रेंड्स, प्रत्येक मॉक टेस्ट में आपको 50 क्वेश्चन मिलेंगे जिनको railway बार-बार एग्जाम्स में पूछता है। तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है, प्रत्येक मॉक टेस्ट को अवश्य लगाइए ताकि आप अपने एग्जाम को अच्छे स्कोर के साथ क्रैक कर सकें। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर, ताकि जो भी आपके डाउट है साथ में ही क्लियर हो सके। और अंत में बताएं कितने क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए और कितने क्वेश्चन आपने सही किए। अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें। याद रखना, एक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पाँच सेकंड का वक्त मिलेगा, उसके बाद हम आपको आंसर बता देंगे। तो फ्रेंड्स चलेगा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है, देश की प्रथम महिला आईपीएस कौन थी? जल्दी से आंसर देंगे, पांच सेकंड का आपको वक्त मिलता है। जी हाँ, याद रखना, देश की प्रथम महिला आईपीएस किरण बेदी थी। प्रथम महिला आईपीएस कौन थी? Kiran Bedi. Option number A रहेगा राइट आंसर पर किरण बेदी। देखिए नेक्स्ट है, भारतीय सर्वोच्च न्यायालय की जजों की सेवानिवृत्ति की आयु सीमा कितनी है? भारत में सर्वोच्च न्यायालय के जजों की सेवानिवृत्ति की आयु सीमा कितनी है? तो फ्रेंड्स पैंसठ वर्ष है। कितनी? पैंसठ वर्ष, sixty five years. Option number C होगा राइट आंसर। और उच्च न्यायालय के जजों की बासठ वर्ष है। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? तो फ्रेंड्स याद रखना 8848 मीटर है माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई। ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर, 8848 मीटर। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, राजेंद्र प्रसाद को देश रत्न की उपाधि किसने प्रदान की? किसने की थी प्रदान? महात्मा गांधी ने राजेंद्र प्रसाद को देश रत्न की उपाधि प्रदान की थी। ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर, महात्मा गांधी। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, रासायनिक यौगिक का सबसे छोटा संभावी यूनिट क्या है? क्या है? अणु है। याद रखना, रासायनिक यौगिक का सबसे छोटा संभावी यूनिट है अणु। ए ऑप्शन होगा राइट आंसर, अणु। ठीक है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा की मीटिंग का संचालन कौन करता है? राज्यसभा की मीटिंग का संचालन कौन करता है? उपराष्ट्रपति करता है। कौन करता है जी? उपराष्ट्रपति करता है। बी होगा राइट आंसर, उपराष्ट्रपति। नेक्स्ट है, भारत का लौह पुरुष किसको कहा जाता है? भारत का लौह पुरुष किसको कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहते हैं भारत का लौह पुरुष। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर, सरदार वल्लभ भाई पटेल। देखिए नेक्स्ट है, किस राज्य में सर्वप्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री का चयन हुआ? किस राज्य में हुआ था सर्वप्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री का चयन? तो ये हुआ था झारखंड में। कहाँ हुआ था? झारखंड में हुआ था। सी होगा राइट आंसर झारखंड। ठीक है, नेक्स्ट है महात्मा गांधी की हत्या नाथुराम गोडसे ने किस वर्ष की? महात्मा गांधी की हत्या नाथुराम गोडसे ने की थी 30 जनवरी 1948 में, यानी ए होगा राइट आंसर यहाँ पर 30 जनवरी 1948। नेक्स्ट है सबसे पुरानी जैन लिपि को क्या कहा जाता है? सबसे पुरानी जैन लिपि को क्या कहते हैं? बारह अंग कहते हैं सबसे पुरानी जैन लिपि को। तो ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर यहाँ पर बारह अंग। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो फ्रेंड्स ग्रीनलैंड है। कौन है? ग्रीनलैंड है विश्व का सबसे बड़ा द्वीप। बी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? ग्रीनलैंड है। बी होगा राइट आंसर यहाँ पर ग्रीनलैंड। देखिए नेक्स्ट है दाचीग्राम अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? बताएंगे जल्दी से आप लोग। दाचीग्राम अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स ये जम्मू कश्मीर में है। किसमें? जम्मू कश्मीर में है। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट है चिपको आंदोलन का संबंध किससे है? चिपको आंदोलन का संबंध किससे है? तो ये वन संरक्षण से है। ऑप्शन नंबर ए होगा राइट आंसर। लीजिए नेक्स्ट, घाना पक्षी विहार किस राज्य में स्थित है? घाना पक्षी विहार पूछा गया है, बताएंगे जल्दी से आप लोग। घाना पक्षी विहार है राजस्थान में। कहाँ है? राजस्थान में है घाना पक्षी विहार। बी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पर राजस्थान, बी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर। तो फ्रेंड्स आप लोग याद रख लेना, राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत हैं, राज्यपाल कलराज मिश्रा हैं। ठीक है, विधानसभा की 200 सीटें हैं, वहीं फ्रेंड्स लोकसभा की 25 सीटें हैं। ठीक है, याद रख लेना आप लोग अच्छे से। चलेगा फिर देखिए नेक्स्ट, अर्थशास्त्र का जनक किसको कहा जाता है? अर्थशास्त्र का जनक किसको कहा जाता है? याद रखना एडम स्मिथ को कहते हैं। एडम स्मिथ को कहा जाता है जी अर्थशास्त्र का जनक। डी ऑप्शन होगा राइट आंसर एडम स्मिथ। ठीक है, नेक्स्ट है संगम साहित्य की रचना किस भाषा में की गई? संगम साहित्य की रचना किस भाषा में की गई थी? तमिल भाषा में की गई थी जी। संगम साहित्य की रचना किस भाषा में? तमिल भाषा में, यानी सी होगा राइट आंसर यहाँ पर तमिल भाषा में। संगम, संगम साहित्य की रचना की गई थी तमिल भाषा में। सी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर तमिल। नेक्स्ट चलेगा देखिए, कुकिंग गैस में ब्यूटेन की मात्रा कितनी होती है? कुकिंग गैस में ब्यूटेन की मात्रा कितनी होती है जी? कितनी होती है? नब्बे प्रतिशत होती है, कितनी? नाइन्टी परसेंट होती है। कुकिंग गैस में ब्यूटेन की मात्रा नाइन्टी परसेंट होती है, ठीक है। डी होगा राइट आंसर यहाँ पर नाइन्टी परसेंट, नब्बे प्रतिशत, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, किस अम्ल के कारण दूध में खट्टापन होता है? किस अम्ल के कारण दूध में खट्टापन होता है? किसके कारण होता है? लैक्टिक अम्ल के कारण होता है जी दूध में खट्टापन। किसके कारण होता है? लैक्टिक अम्ल के कारण होता है दूध में खट्टापन। ए हो जाएगा राइट आंसर लैक्टिक अम्ल। चलेगा फिर आगे देखिए नेक्स्ट, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी? किसने दी थी? याद रखना अकबर द्वितीय ने। अकबर द्वितीय ने दी थी फ्रेंड्स राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर अकबर द्वितीय, ठीक है। नेक्स्ट है, लुम्बिनी का संबंध किस धर्म से है? लुम्बिनी का संबंध किस धर्म से है? किससे? बौद्ध धर्म से है जी लुम्बिनी का संबंध। किससे? बौद्ध धर्म से। तो बी होगा राइट आंसर बौद्ध धर्म से है लुम्बिनी का संबंध, याद रखना। नेक्स्ट है, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का जन्मदाता किसको कहा जाता है? भारत में अंग्रेजी शिक्षा का जन्मदाता किसको कहा जाता है जी? लॉर्ड मैकाले को कहा जाता है। भारत में अंग्रेजी शिक्षा का जन्मदाता किसको? लॉर्ड मैकाले को। जी हाँ, ए होगा राइट आंसर लॉर्ड मैकाले, ठीक है। नेक्स्ट है, संसार का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? संसार का सबसे बड़ा महासागर। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आएं और अपने एग्जाम की तैयारी को फ्रेंड्स अच्छे से आगे बढ़ाएं। क्वेश्चन दिया है, संसार का सबसे बड़ा महासागर कौन है? प्रशांत महासागर है संसार का सबसे बड़ा महासागर। ए होगा राइट आंसर प्रशांत महासागर। देखिए नेक्स्ट है, चार मीनार को किसने बनवाया था? चार मीनार को किसने बनवाया था? किसने बनवाया था? मोहम्मद, मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने बनवाया था चार मीनार को। किसने? मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने। सी होगा right answer Mohammad Quli Qutb Shah. Next है, आरबीआई के प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? आरबीआई के प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? कौन थे? सी डी देशमुख थे। सी डी देशमुख थे आरबीआई के प्रथम भारतीय गवर्नर। ए होगा जी राइट आंसर यहाँ पर सी डी देशमुख, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है, गुरुदेव की उपाधि किसने प्रदान, किसे प्रदान की गई? गुरुदेव की उपाधि किसे, किसे प्रदान की गई थी? रविंद्रनाथ टैगोर को प्रदान की गई थी गुरुदेव की उपाधि। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? कौन सी है? जलोढ़ मिट्टी है। सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? जलोढ़ मिट्टी, यानी फ्रेंड्स डी होगा राइट आंसर। सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी है जलोढ़ मिट्टी, ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर, जलोढ़ मिट्टी। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, कोलकाता नगर की स्थापना किसने की? कोलकाता नगर की स्थापना किसने की? किसने? जोब चारनाक ने की थी कोलकाता नगर की स्थापना। ए हो जाएगा राइट आंसर। किसने की थी? जोब चारनाक ने की थी कोलकाता नगर की स्थापना। ए रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर। नेक्स्ट है चलेगा, देखिए किसने मोहम्मद जिन्ना को कायदे आजम की उपाधि प्रदान की? किसने मोहम्मद जिन्ना को कायदे आजम की उपाधि प्रदान की? किसने प्रदान की? महात्मा गांधी ने। किसने? महात्मा गांधी ने। ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, लखनऊ शहर किस नदी के तट पर स्थित है? लखनऊ शहर किस नदी के तट पर स्थित है? किसके तट पर है? गोमती नदी के तट पर है लखनऊ शहर। ए हो जाएगा फ्रेंड्स राइट आंसर, गोमती नदी। देखिए नेक्स्ट है, शुंग वंश का अंतिम शासक कौन था जी? शुंग वंश का अंतिम शासक कौन था? देवभूति था। शुंग वंश का अंतिम शासक डी होगा फ्रेंड्स राइट आंसर, देवभूति। शुंग वंश का अंतिम शासक कौन था? देवभूति था। ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर, देवभूति। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? तो फ्रेंड्स विशाखापट्टनम है। कौन है? विशाखापट्टनम है। बी होगा राइट आंसर, विशाखापट्टनम। भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? विशाखापट्टनम है। बी होगा राइट आंसर, विशाखापट्टनम। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, गुप्त साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक कौन था? गुप्त साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक कौन था? चंद्रगुप्त प्रथम था। तो बी होगा फ्रेंड्स राइट आंसर, कौन था? चंद्रगुप्त प्रथम था। गुप्त साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक बी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, पानी का सर्वाधिक घनत्व किस तापमान पर होता है? पानी का सर्वाधिक घनत्व किस तापमान पर होता है? चार डिग्री सेल्सियस पर होता है जी। बी हो जाएगा राइट आंसर, किस पर होता है? चार डिग्री सेल्सियस पर होता है पानी का सर्वाधिक घनत्व। बी रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर। नेक्स्ट है, शरीर की सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? शरीर की सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? तो फ्रेंड्स ये तंत्रिका तंत्र है। कौन है? तंत्रिका तंत्र है शरीर की सबसे लंबी कोशिका। ए हो जाएगा राइट आंसर पे तंत्रिका तंत्र। ठीक है, नेक्स्ट है, शहद में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? शहद में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? फ्रक्टोज पाया जाता है। शहद में मुख्य रूप से फ्रक्टोज होता है जी, सी होगा राइट आंसर। और शहद प्राकृतिक रूप से सबसे मीठा भी होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा देश कौन सा है? एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा देश पूछा गया है तो चीन है एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा देश, ठीक है, बी होगा राइट आंसर चीन। नेक्स्ट है चलेगा, प्लासी युद्ध में अंग्रेजों ने बंगाल के किस नवाब को हराया था? प्लासी के युद्ध में अंग्रेजों ने बंगाल के किस नवाब को हराया था? किस नवाब को हराया था? सिराजुद्दौला को हराया था। किसको हराया था? सिराजुद्दौला को हराया था। ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर। जी फ्रेंड्स, प्लासी का युद्ध हुआ कब था? प्लासी का युद्ध हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में। कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था। अच्छे से फ्रेंड्स याद रखना आप लोग, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है, दूध की शुद्धता को मापने का यंत्र क्या कहलाता है? दूध की शुद्धता को मापने का यंत्र क्या कहलाता है? लैक्टोमीटर कहलाता है। क्या कहलाता है? लैक्टोमीटर कहलाता है। ए हो जाएगा राइट आंसर लैक्टोमीटर, ठीक है। देखिए देखिए यहाँ दिया है कि भारत में सर्वाधिक वर्षा किस राज्य में होती है। सभी लोग जवाब देंगे किस राज्य में होती है सर्वाधिक वर्षा, किस राज्य में होती है? मेघालय में होती है। तो सी होगा right answer Meghalaya. Friends exam में आ जाए मेघालय के सीएम कौन है, राज्यपाल कौन है? सीएम है कोनराड संगमा, राज्यपाल है सत्यपाल मलिक, राजधानी शिलोंग है, याद रखना। वही फ्रेंड्स आधिकारिक भाषा गारो व खासी है, कौन? गारो व खासी, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट है, चंद्रमा पर उतरने वाला पहला व्यक्ति कौन था? चंद्रमा पर उतरने वाला पहला व्यक्ति कौन था? नील आर्मस्ट्रांग था। ए रहेगा राइट आंसर यहाँ पर Neil Armstrong, option number A रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट है चलेगा, देखिए सुंडा गर्त किस महासागर में स्थित है? सुंडा गर्त किस महासागर में स्थित है? किस महासागर में है? हिंद महासागर में सुंडा गर्त। किस महासागर में है? हिंद महासागर में है। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर हिंद महासागर, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है, यूरोप महाद्वीप का सबसे बड़ा देश कौन सा है? यूरोप महाद्वीप का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो रूस है, बी हो जाएगा फ्रेंड्स राइट आंसर रूस। यूरोप महाद्वीप का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो फ्रेंड्स ये रूस है, बी होगा राइट आंसर रूस, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है, एशिया महाद्वीप का सबसे छोटा देश कौन सा है? एशिया महाद्वीप का सबसे छोटा देश कौन सा है? मालदीव है। जी हाँ, ये रहेगा राइट आंसर मालदीव। एशिया महाद्वीप का सबसे छोटा देश मालदीव है, ये हो जाएगा फ्रेंड्स राइट आंसर मालदीव। देखिए नेक्स्ट है, प्रथम विश्व कप क्रिकेट का विजेता देश कौन सा है? प्रथम विश्व कप क्रिकेट का विजेता देश कौन सा है? तो वेस्ट इंडीज है विजेता देश, उप विजेता ऑस्ट्रेलिया है। 1975 में प्रथम विश्व कप हुआ था, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? बिलासपुर में है। डी होगा राइट आंसर, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय बिलासपुर में है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलेगा, बंकर शब्द का संबंध किस खेल से है? बंकर शब्द का संबंध किस खेल से है? पोलो से है। सी होगा राइट आंसर, पोलो से है बंकर शब्द का संबंध, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है, अंग्रेजों ने अलीनगर की संधि किसके साथ की थी? अलीनगर की संधि किसके साथ की थी अंग्रेजों ने? सिराजुद्दौला के साथ की थी। किसके साथ की थी? सिराजुद्दौला के साथ। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर, सिराजुद्दौला। नेक्स्ट है, विश्व की सबसे गहरी खाई मेरियाना गर्त किस महासागर में है? किस महासागर में है? प्रशांत महासागर में है विश्व की सबसे गहरी खाई मेरियाना गर्त। ऑप्शन नंबर ए होगा राइट आंसर, प्रशांत महासागर। देखिए नेक्स्ट है, यूरोप महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? यूरोप महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? वोल्गा है। जी हाँ, ए होगा राइट आंसर वोल्गा। देखिए नेक्स्ट, दिव्य जीवन संघ के संस्थापक कौन थे जी? दिव्य जीवन संघ के संस्थापक कौन थे? स्वामी विवेकानंद थे। ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर यहाँ पर Swami Vivekananda. Option number C हो जाएगा राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे क्वेश्चन जो भी कंप्लीट हो गए हैं। अगर कोई डाउट है शेयर कीजिएगा, सभी के डाउट्स अगली क्लास में क्लियर किए जाएंगे। जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे। जो लोग पहली बार यहाँ आए हैं जल्दी से आप लोग फटाफट चैनल सब्सक्राइब करेंगे, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलेगा, फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।